StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।
नमस्कार दोस्तों। दोस्तों क्या आपको पता है 50,000 साल में पहली बार, जी हाँ, 50,000 साल में पहली बार एक GREEN COMET पास होने वाला है earth से। ये आप देख पाओगे, a green comet will appear in the night sky for the first time in 50,000 years. तो इसके बारे में हम डिटेल से जानेंगे। बहुत से लोगों को जो डिफरेंस है एस्ट्रॉयड में, कॉमेट में, ये सारी चीजें मैं आपको बताऊंगा। और ये GREEN COMET क्यों इसको कहा जाता है, भारत में कब इसको देख सकते हैं, वो सारी चीजें डिस्कस करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन उससे पहले ध्यान रखिएगा, अगर आप यूपीएससी की तैयारी कर रहे हैं इस साल, अगर आप prelims दे रहे हो जो कि ट्वेंटी एट्थ ऑफ मई को होने वाला है, तो आपके पास बहुत अच्छा मौका है। जो हमारा बैच है 27 जनवरी से, इसको ज्वाइन कर सकते हैं, क्योंकि इस समय रिपब्लिक डे सेल चल रहा है, जिसके तहत आपको सबसे कम दाम पर ये जो बैच है वो ज्वाइन करने को मिलेगा। 200 प्लस आवर्स से ज्यादा की लाइव क्लासेस होंगी, स्टैटिक और करंट अफेयर्स का जो इंटीग्रेटेड स्टडी है वो कराया जाएगा, बुक्स आपके घरों तक भेजे जाएंगे, साथ ही साथ ऑल इंडिया ओपन टेस्ट भी आप दे सकते हैं। ये सारी चीजों को अवेल करने के लिए हमारे वेबसाइट ऐप पर जाइए या फिर कमेंट सेक्शन में इसका लिंक है, वहां पर जाकर कोड इस्तेमाल करिए अंकित लाइव, ताकि आपको हैवी डिस्काउंट मिल सके। इसके अलावा अगर आप 2024 के लिए प्रिपेयर कर रहे हो तो ये वाला बैच ज्वाइन कर लीजिएगा prelims और मेंस का, जिसके अंदर पूरी तैयारी अगेन यहां पर कराई जाएगी। अगर आपको एनसीईआरटी लेना हो, यूपीएससी जो भी है, use the code Ankit live ताकि आप एक्स्ट्रा डिस्काउंट ले सकें। इसके अलावा और अगर आप एमसीक्यूज अटेम्प्ट करना चाहते हैं तो मेरे इंस्टा पेज पर जाइए, वहां पर स्टोरीज में जितने भी एमसीक्यूज हैं उसको आप अटेम्प्ट कर पाएंगे। तो चलिए शुरुआत करते हैं और सबसे पहले देखते हैं एग्जैक्टली हो क्या रहा है। जैसा कि मैंने आपको बताया कि appearing near earth after nearly 50,000 years, मतलब कि अभी बहुत ही जल्द, मतलब कि जनवरी के एंड में और फरवरी के शुरुआत में आप कह सकते हैं, क्योंकि सेकेंड ऑफ फरवरी के आसपास बताया जा रहा है कि ये earth के सबसे नजदीक होगा। तो ये 50,000 में साल में पहली बार ये earth से पास हो रहा है और अगला जो हमें देखने को मिलेगा ये अगले 50,000 साल बाद ही होगा। ऑब्वियस सी बात है, हम लोग तो रहेंगे नहीं, लेकिन यहां पर आप देख सकते हो कि नासा ने कहा है कि इसको टेलीस्कोप के माध्यम से, बाइनोकुलर्स के माध्यम से देखा जा सकता है, लेकिन साथ ही साथ अगर नाइट स्काई अगर क्लियर रहा, क्लियर तौर पर अगर हमें दिखा, कोई पोल्यूशन नहीं रहा, क्लाउड नहीं रहा, तो इसको नेकेड आई से भी देखा जा सकता है। अब देखिए ये जो ग्रीन, GREEN COMET की बात कही जा रही है ना, इसको टर्म किया गया है C two thousand twenty two E three Z T F. Basically क्या है कि जिस, अ, कैमरे के द्वारा, जिस सर्वे के द्वारा इसको देखा जाता है उसी के नाम पर रख दिया जाता है। तो बेसिकली यूएस के अंदर आप देख सकते हो यहाँ पर ज़्विकी ट्रांजिएंट फैसिलिटी, इसका जो वाइड फील्ड सर्वे कैमरा है उसके माध्यम से स्पॉट किया गया था 2022 में, इसीलिए इसका ये नाम टर्म किया गया। इसके बारे में हम वापस आएंगे, लेकिन सबसे पहले हम समझ लेते हैं कि ये कॉमेट क्या होता है। उसके पहले यहां पर आप ध्यान रखिएगा, एक एस्ट्रॉयड होता है, एस्ट्रॉयड बेल्ट भी जिसको कहा जाता है। एस्ट्रॉयड क्या होता है कि जब प्लैनेट्स बने थे, ध्यान रखिएगा, जो कॉमेट और एस्ट्रॉयड में सबसे बड़ा डिफरेंस यही है कि जो एस्ट्रॉयड होता है वो एक प्रकार से जो प्लैनेट है उसी का ही पार्ट होता है। जब प्लैनेट बन रहे थे उसी का ही जो रॉकी और एयरलेस लेफ्ट ओवर्स था वो फॉर्म हो गया और ये ज्यादातर कंसंट्रेट हो गया एस्ट्रॉयड बेल्ट में। एस्ट्रॉयड बेल्ट आपको देखने को मिलेगा जो मार्स है, मतलब पृथ्वी के बाद वाला जो प्लेनेट आता है मार्स, और उसके बाद जुपिटर आता है। तो मार्स और जुपिटर के बीच में ये इतने सारे आप छोटे-छोटे रॉकी पत्थर जैसे फॉर्मेशन देख रहे हो, तो इसी को कहा जाता है एस्ट्रॉयड बेल्ट। बहुत सारे एस्ट्रॉयड देखने को मिलते हैं। और कई बार क्या होता है कि ये जो एस्ट्रॉयड्स हैं उनमें से कुछ टूट कर या पूरा का पूरा एस्ट्रॉयड जो है वो यहाँ पर अलग-अलग दिशा में चला जाता है, तो उस केस में उसको कहा जाता है मीटियोरॉइड्स, ठीक है, वो मीटियोरॉइड्स कहलाता है। और जब ये मीटियोरॉइड्स सपोज earth के एटमॉस्फेयर में एंटर कर जाता है तब हम इसको कहते हैं मीटियोर्स। और अगर उसमें उसके बाद भी ये बच गया, earth के एटमॉस्फेयर से बच गया, खत्म नहीं हुआ, उसमें से कुछ हिस्सा अगर धरती पर गिर गया तो हम उसको कहेंगे मीटियोराइट्स। तो इसी तरह से इसको डिफाइन किया जाता है। अब जो कॉमेट होता है, देखो ये जो एस्ट्रॉयड है वो भी सन के चक्कर लगा रहा है, जो कॉमेट हो, होता है दोस्तों वो भी सन के ही चक्कर लगाता है। अब सन के चक्कर तो आपको पता है सारे प्लैनेट्स लगाते हैं, लेकिन कॉमेट और जो एस्ट्रॉयड में सबसे बड़ा डिफरेंस वो ये है जो मैंने आपको बताया था, वो ये है कि एस्ट्रॉयड जो है वो प्लैनेट्स का ही एक प्रकार से पार्ट है, लेकिन जो कॉमेट है वो फॉर्म हुआ था जब पूरा सोलर सिस्टम बन रहा था, 4.6 बिलियन ईयर्स अगो जब पूरा सोलर सिस्टम फॉर्म हुआ था, तो उसी में से डर्टी स्नोबॉल भी इसको कहा जाता है क्योंकि इसके अंदर डस्ट, रॉक, आइस भी आपको देखने को मिलते हैं। और बेसिकली ज्यादातर क्या है ना कि इसका जो पाथ होता है, जो ऑर्बिट होता है, वो थोड़ा सा अलग ढंग से देखने को मिलेगा। मतलब एस्ट्रॉयड बेल्ट में तो हमने देखा ना कि प्रॉपर तरीके से जो सन के चक्कर लगा रहा है उस तरह से आपको देखने को मिलता है, लेकिन कॉमेट क्या होता है एक्चुअली जो नाइन, जो एट प्लैनेट्स हैं बेसिकली, नाइन्थ तो नहीं रहा प्लूटो, कई बार तो इसको लेकर भी डिबेट होती है कि क्या प्लूटो को प्लैनेट बुलाना चाहिए कि या फिर कॉमेट बुलाना चाहिए, तो प्लैनेट तो नहीं बुलाते हैं, लेकिन यहाँ पर कॉमेट भी कई बार लोग कहते हैं कि ये क्योंकि प्लूटो का अगर आप इसका ऑर्बिट देखोगे ना, कुछ आप कुछ हद तक आपको ये कॉमेट जैसा ही देखने को मिलेगा। तो प्लूटो के बाद अगर आप देखोगे ना, यहां पर भी एक बेल्ट है जिसको ओर्ट क्लाउड कहा जाता है, ये आप देख रहे हो ना, ये ओर्ट क्लाउड कहते हैं। एंड ओर्ट क्लाउड में ही यहां पर बहुत सारे कॉमेट्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। ये जो ओर्ट क्लाउड है वहां पर बहुत सारे जो, जो कॉमेट है वो देखने को मिलता है, और कुछ वैसा पाथ होता है अजीब ढंग का आपको देखने को मिलेगा। मतलब कि मान लो यहां पर कोई कॉमेट है, ठीक है, और उसका हो सकता है कि ऑर्बिट कुछ इस प्रकार से हो, इस तरह से, ठीक है, तो वो इस तरह से लगातार चक्कर लगाता रहेगा। लेकिन कॉमेट भी सूरज के ही चक्कर लगाता है, यह आपको समझना जरूरी है, ठीक है। कॉमेट भी ही जो है वो सूरज के चक्कर लगाता है। तो इस तरह के कई बार जो पाथ होते हैं तो वो सूरज के नजदीक जाता है और कई बार earth के पास भी वो गुजरते हुए फिर वो वापस अपने पाथ पर आ जाता है। तो काफी लॉन्ग डिस्टेंस आपको देखने को मिलता है। तो ये बेसिकली कॉमेट है। तो यहां पर अब हम बात कर रहे हैं जो green COMET की।
वो बेसिकली पिछले साल ही डिस्कवर किया गया था, क्योंकि ऐसा तो है नहीं कि पचास हजार पहले साल पहले कोई था नहीं था, कोई कुछ पता नहीं हम लोगों को। लेकिन यहां पर अब एक चीज और समझिएगा कि कॉमेट मैंने आपको क्या बताया कि कई बार क्या होता है कि ये सूरज के बहुत नजदीक से गुजरता है, तो जब नजदीक से गुजरता है तो वो बहुत हीट हो जाता है और हीट होने की वजह से यहाँ पर अपने रिमेन्स जो है वो लगातार छोड़ते जाता है, ठीक है। तो उसके टेल देखने को मिलते हैं। कॉमेट एक प्रॉपर होता है, वो वो लगातार टेल छोड़ता जाता है जो हमें काफी लंबा दिखाई देता है, ठीक है। और धीरे धीरे क्या होगा कि जितना ज्यादा वो सूरज के चक्कर काटता जाएगा, सूरज के नजदीक आएगा, उतना ज्यादा वो अपने आप को लूज करता जाएगा सूरज के हीट की वजह से। और एक ऐसा समय आता है कि जब कॉमेट पूरी तरह से अपने आप को खत्म कर लेता है, ठीक है। तो ये जो GREEN COMET है दोस्तों, यहां पर अगेन ये भी बताया जा रहा है कि जो ओर्ट क्लाउड मैंने आपको बताया, ये जो ओर्ट क्लाउड बताया वहीं से ये आया है, मतलब कि हमारा जो सोलर सिस्टम है उसके एज से ही निकलकर जो है सूरज के चक्कर काटता है ये भी। और अभी प्रेजेंट में ये जो GREEN COMET की हम बात कर रहे हैं, ये बताया जा रहा है कि अभी प्रेजेंट में जब मैं वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूं 2.5 लाइट मिनट्स ही दूर है। अब लाइट मिनट्स की बात जब हम कर रहे हैं तो बेसिकली लगभग 27 मिलियन माइल्स के करीब आसपास है और सेकेंड फरवरी के आसपास ये earth के सबसे नजदीक आ जाएगा। तो क्वेश्चन ये है कि इसको देखा कब जा सकता है, ठीक है। देखो एक तो यहां पर यह बताया जा रहा है कि अगर कॉमेट का ब्राइटनेस इतना ही रहा, मतलब कि एक तो ब्राइटनेस होना चाहिए ना उसका खुद का जो जो हमें देखने को मिलता है रोशनी, तो वो या तो वो उतना ज़्यादा ब्राइट हो, it will be easy to spot with telescope, binoculars, और अगर स्काई क्लियर रहा तो नेकेड आई से भी देखा जा सकता है। अब अब आपको पता है जो पृथ्वी है उसको नदर्न हेमिस्फीयर और सदर्न हेमिस्फीयर में हम डिवाइड करते हैं। तो बताया ये जा रहा है कि जनवरी के महीने के एंड में, मतलब ये जो जनवरी का महीना चल रहा है इसके एंड में, ये नदर्न हेमिस्फीयर में ठीक से देखा जा सकता है और फरवरी के स्टार्टिंग में ये सदर्न हेमिस्फीयर में ठीक से देखा जा सकता है। अभी के लिए ऐसा बताया जा रहा है। भारत की जहां तक बात है तो देखिए यहां पर बताया यह जा रहा है कि जो होराइजन है वहां से 16 डिग्री अबव, ठीक है, नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में, मतलब भारत से आपको किधर देखना है, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ ये हो गया, वेस्ट हो गया, तो इस डायरेक्शन में आपको देखना है। और वहां पर देखिएगा एक कॉन्स्टेलेशन है, बूट्स कॉन्स्टेलेशन। आपको पता है अलग अलग प्रकार के जो जो स्टार्स होते हैं उसके कॉन्स्टेलेशन बेसिकली हम हमने उनको नेमिंग दे दिया है, ठीक है, कि इस तरह का नेम बन जाता है। तो यहां पर अगर आप देखोगे ना इस तरह से कुछ ये देखने को मिलेगा, ये है आपका बूट्स कॉन्स्टेलेशन। तो ये नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन में आपको देखने को मिलेगा होराइजन से लगभग 16 डिग्री अबव, ठीक है। और इसी कॉन्स्टेलेशन के अंदर ही ये जो है ना आपका GREEN COMET, वो स्पॉट आप कर सकते हैं। तो बड़ा ही ध्यान से देखना होगा। अगर अगर मान लो स्ट्रीट लाइट वगैरह ना हो, अगर थोड़ा सा स्काई क्लियर हो, क्योंकि आर्टिफिशियल लाइटिंग वजह से जो है स्काई क्लियर नहीं हो पाता, स्पेशली शहरों में, तो वो उसको स्पॉट करना मुश्किल हो जाता है। खैर जो भी आप यूट्यूब चैनल वगैरह भी है इनका, यहाँ पर वर्चुअल टेलीस्कोप प्रोजेक्ट वगैरह का, वहाँ पर लाइव स्ट्रीमिंग भी किया जाएगा, वहाँ से भी आप देख सकते हो इसको। लेकिन अब क्वेश्चन ये है कि ये ग्रीन का क्या मामला है, मतलब कॉमेट तो समझ में आ गया, ये ग्रीन कलर क्या है। देखो इसमें मैंने आपको बताया था ना, कॉमेट के अंदर फ्रोजन रॉकी होते हैं, फ्रोजन रॉक्स होते हैं, गैस फिल्ड ऑब्जेक्ट्स इसके अंदर आपको देखने को मिलेंगे, कई प्रकार के गैस होते हैं, तो वो कई बार जब इल्यूमिनेट होते हैं तो वो कुछ कलर्स दे देते हैं, ठीक है। So due to their composition and character वो अपने बिहाइंड में कुछ लाइट भी छोड़ते जाते हैं। जैसे मैंने आपको बताया ना कि ये जो GREEN COMET का जो हेड है ना, जो कॉमेट है वो अपने आप में ग्रीन कलर का है। Basically the comet itself is green, जो हेड है कॉमेट का। और बेसिकली जब जिस पाथ से ये गुजरता है तो अपने पीछे ये वाइटिश वाइट कलर का जो आप लाइन देख रहे हो ना, इस तरह से ये छोड़ता जाता है। और ग्रीन कलर इसका कहां से आ रहा है? बताया जा रहा है कि इस कॉमेट में it is having the presence of diatomic carbon, मतलब डायएटॉमिक का मतलब दो pair of carbon atoms that are bound together. और क्या होता है कि जब ये एटम जो है अल्ट्रावायलेट रेज, सूरज की जो रोशनी है, जो अल्ट्रावायलेट रेज है, जब उस पर पड़ती हैं तो रेडिएट करता है। तो रेडियम जैसा आपने देखा होगा ना, ग्रीन कलर का चमकता है, कुछ वैसा ही ये चमकते हुए देखने को मिलता है, इसीलिए GREEN COMET है, ठीक है। अब GREEN COMET क्वेश्चन ये भी आ सकता है, हम 50,000 साल की बात कर रहे हैं, क्या ये बहुत रेयर होता है? देखो ये ग्रीन कॉमेट्स क्या है ना कि इनका मिनिमम पीरियड जो है ऑर्बिट का ज़्यादातर कम से कम 200 साल तो बताया ही जाता है, ठीक है। तो इस इनको स्पॉट करना इतना आसान नहीं है। तो जिस तरह का ये पाथ होता है तो ये कोई यूनिक बात नहीं है कि ये ये इतने साल लग रहे हैं, क्योंकि इनका पाथ ही इस तरह का होता है कि ये बहुत लंबा समय ले जाते हैं, ठीक है। और और इनको स्पॉट करना भी थोड़ा मुश्किल होता है। खैर जो भी है, 2022 में इसका स्पॉट कर लिया गया था और इसीलिए इसको लेकर काफ़ी ज़्यादा एक्साइटमेंट बन रखा है। एंड आई होप कि इस वीडियो के माध्यम से जो GREEN COMET के बारे में जितनी कुछ चीज़ें थी वो आपको समझ में आ गई होंगी। और जाने से पहले यहां पर एक बहुत ही इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, क्या बता सकते हो कि सबसे पहला एस्ट्रॉयड कौन सा डिस्कवर किया गया था? इसका राइट आंसर आप सबको पता है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही, वहां पर अगर आप नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी ले सकते हैं इसका सही उत्तर। मैं कई सारे जो एमसीक्यूज हैं वो यहाँ पर स्टोरीज में डालता रहता हूँ। बाकी अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो टेलीग्राम पर आइए, अलग अलग सोशल मीडिया पर आप जुड़ पाओगे। और जैसा मैंने बताया, यूपीएससी की अगर आप तैयारी कर रहे हैं then use the code Ankit live, चाहे इस साल के लिए या फिर अगले साल, सभी के लिंक दिए हुए हैं। रिपब्लिक डे का जो सेल है दोस्तों, सिर्फ दो दिन और बचा है, यहाँ पर आपके पास मौका है, जल्दी से अपने सीट्स को बुक करिए। एंड आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.
StudyIQ IAS, अब तैयारी हुई अफोर्डेबल।